नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। एक दुखद खबर जो आ रही है, कल से अगर बात करें तो लगातार मीडिया के माध्यम से और सोशल मीडिया पर लगातार वो तस्वीरें भी वायरल हो रही और दुखद खबर क्या है वो भी बताना चाहेंगे। चार लड़के, यानी कि जो लोग swift car में सफर कर रहे थे, Doda से किश्तवाड़ की ओर आ रहे थे, Prem Nagar Doda के पास उनकी गाड़ी जो है वो चनाब दरिया में जाकर गिरती है और फिलहाल वो चारों के चारों लड़के अभी तक यानी missing है और रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। और बताना चाहेंगे जो swift car नंबर है JK06 9297, यानी कि कल की बात है। और बताना चाहेंगे कि जिस तरह से कल सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से लगातार उन लड़कों की, उन चारों युवाओं की तस्वीरें वायरल हो रही हैं, ये तस्वीरें उन चारों युवाओं की। ये सब मैं आपको बता रहे हैं, दुखद खबर है। और दुखद खबर ये Doda के Prem Nagar इलाके से आ रही है कि एक गाड़ी जो swift car नंबर जो कि चनाब दरिया में जाकर गिर पड़ी और उसके बाद अभी तक यानी इन चारों का कोई भी अता पता नहीं। लगातार जम्मू कश्मीर पुलिस, एसडीआरएफ की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहे हैं, रेस्क्यू जारी है। फिलहाल गाड़ी का तो दिखी है उस चनाब दरिया में, पर उन चारों लड़कों का, युवाओं का भी कोई भी पता नहीं है। और बताएंगे जो चार युवा जो इसमें इस समय अभी तक missing है, उनमें से है रोहन मंगोत्रा, सन ऑफ साधु राम, नई दांगड़ी, और साथ ही साथ आदित्य कोतवाल, son of Rakesh Kumar, resident of Pairot, और सुरजीत सिंह, son of Dharam Singh, resident of Jodhpur, और साथ ही साथ विशाल चंदेल, son of Jagdish, resident of Shiva Suhanda. ये चारों के चारों लड़के युवा एक कार में थे और कार का नंबर जो हमने आपको बताया, swift car थी, JK06 9297। फिलहाल एक दुखद खबर है और ये बताया जा रहा है सूत्रों के आधार पर कि गाड़ी जो कि Doda के Prem Nagar इलाके में यानी कि एक खाई, यानी गहरी जगह जो चनाब दरिया में जाकर गिर पड़ती है और अभी तक उन चारों युवाओं का पता नहीं। कल से ये गाड़ी गिरी है, अभी तक फिलहाल जो सुबह तक जो हमारे पास खबर आई कि गाड़ी तो दिखी, पर उन चारों युवाओं को अभी तक कोई भी सुराग नहीं मिला। फिलहाल रेस्क्यू टीम जो कि जम्मू कश्मीर पुलिस, एसडीआरएफ की बाकी टीम जो है लगातार प्रयास कर रही है इन चारों युवाओं को ढूंढने का। अब ये देखना है कि कहा, जो आपने आपको पूरी बात बताई कि चार युवा का नाम क्या है, उनकी पेरेंटेज क्या है और कहाँ के वो रहने वाले। फिलहाल चार अगर युवा दोस्त है या एक ही फैमिली से, पर उस फैमिली के लिए या उस परिवार के लिए एक बहुत ही दुखद समाचार है। या अलग-अलग परिवारों के, जिन परिवारों के भी वो चिराग हैं, और वाकई दुखद और एक बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है उस परिवार के लिए जिन परिवार के चार सदस्य, यानी अलग अलग अगर परिवारों के होंगे तो फिर भी कहेंगे उन माता पिता की आंखों का तारा फिलहाल अभी तक वो नहीं मिल पाए। कहीं भी हम ये कहेंगे फिर से, क्योंकि जिस तरह से इतनी गहरी खाई में जाकर नीचे चनाब दरिया में जो गाड़ी गिरी है, वो लगातार मीडिया और सोशल मीडिया के माध्यम से आप तक वो खबरें पहुंच रही हैं कि फिलहाल ये तो उन्हें रेस्क्यू करने की कोशिश पूरी तरह से की जा रही है। हम फिर से भी एक उम्मीद कहते हैं, डूबते को तिनके का सहारा सही, ये उम्मीद करते हैं कि कहीं ना कहीं वो युवा जो है वो बच जाए और अपने माता पिता के पास सुरक्षित पहुंच जाए। यही प्रार्थना करते हैं, जहां कहीं भी हो वो सुरक्षित हो। पर जिस तरह से खाई में नीचे गाड़ी गिरी है और गाड़ी कल से लेकर आज जाके गाड़ी दिखी है वहां पर, पर उन चारों का अभी तक कोई भी सुराग नहीं मिला है और लगातार प्रयास किए जा रहे हैं कि तुरंत उन चारों युवाओं को जो इस हादसे का शिकार हुए हैं, जिस भी हालात में हो, वो जल्द से जल्द पुलिस और एसडीआरएफ की टीम जो हमारी तैनात है, वो जल्द से जल्द इन्हें रेस्क्यू करके उन्हें उनके माता पिता के हवाले करें। फिलहाल कहेंगे कि एक दुखद खबर है। कई बार ऐसा भी होता है, ये भी जानते हैं कि जब युवा होते हैं, कई बार दोस्तों यारों के साथ घूमने फिरने भी जाते हैं, कई बार ऐसा भी होता है, कई बार गलती होते हुए भी इस तरह के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं और कई बार गलती नहीं होते हुए भी इस तरह के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। कुछ दिन पहले की अगर बात करें, एक वीडियो वायरल हो रहा था कि कुछ दो बहनें थी जो कि गाड़ी को पीछे कर रही थी, गाड़ी को मोड़ने का प्रयास कर रही और सीधी जाकर गाड़ी काफी गहरी खाई में गिरती है। वो सीसीटीवी फुटेज जो लगातार मीडिया के माध्यम से वायरल हो रहा था। तो क्या पता था, क्योंकि गाड़ी, उनको क्या पता उन दोनों बहनों को कि हम, एक जख्मी थी और एक गंभीर रूप से घायल हुई थी और एक बहन की मृत्यु हो चुकी थी। यानी वो भी दुखद समाचार था। आए दिन इस तरह के समाचार मिलते हैं और युवा पीढ़ी ज्यादा इसमें ग्रस्त मिलती है। इसलिए बार बार हम कहते हैं, माता पिता से भी निवेदन करते हैं, खुद से भी, यानी आपको क्या अपने बच्चों को भी हमें यही तरबियत देनी चाहिए। जब भी आप सड़कों पर टू व्हीलर या फोर व्हीलर पर निकलते हैं तो कोशिश कीजिए कि आपकी सुरक्षा के साथ साथ आपके परिवार और दूसरों की सुरक्षा भी जुड़ी है। ध्यान से आप ड्राइव कीजिए। कहते हैं दुर्घटना से देर भली, यानी आप 10 मिनट, 5 मिनट, आधा घंटा भी अगर लेट हो जाते हैं, पर आप अपने परिवार तक सुरक्षित तो पहुंचते हैं, दूसरे भी आपसे सुरक्षित होंगे। और जब युवा पीढ़ी घर से बाहर निकलती है, कई बार आपने देखा कि छोटी छोटी उम्र के बच्चे जो टू व्हीलर का हेलमेट नहीं पहनी होती या पिलियन होते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है, तो कई बार ऐसे माता पिता का जैसे जीने का सहारा ही उनका उनसे दूर हो जाता है। तो कहीं ना कहीं जब भी आप घरों से बाहर निकलते, कम से कम अपने माता पिता का, अपने परिजनों का ध्यान, उनकी तस्वीरें अपनी आंखों के सामने जरूर रखिए। कहते हैं, सावधानी बरतनी चाहिए और सावधानी कहीं ना कहीं आपकी सुरक्षा के लिए। इसीलिए जगह जगह पर ट्रैफिक पुलिस के नाके लगे जाते हैं, ट्रैफिक पुलिस लगातार हरकत में है, क्योंकि अगर पिछले कुछ सालों से देखें तो लगातार जो केसेस एक्सीडेंट्स के आ रहे हैं उसमें मौत, जो मोस्टली मृत्यु होती वो युवा पीढ़ी की होती। तो कहीं ना कहीं ये चिंता का विषय है, हमें अपने बच्चों को इस चीज़ के बारे में माता पिता का एक अहम रोल रहता है कि उन्हें समझाना कि जब भी आप घरों से बाहर निकलते, आहिस्ता ड्राइव कीजिए, ताकि अपने साथ साथ दूसरों को भी नुकसान ना हो। और अगर टू व्हीलर पर बैठते हो तो दोनों लोग जो है हेलमेट पहन कर निकले, ताकि भगवान ना करे अगर कोई हादसा रब ना करे होता है तो कम से कम आपकी जान तो बच जाए। फिलहाल एक दुखद खबर है। हम उम्मीद करते हैं जो भी इस समय हमें देख रहे हैं, जल्द से जल्द वो किसी भी हालत में अगर वो चारों युवा हों, उनके परिवार तक जल्द से जल्द पहुंचे। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।